हेलो दोस्तों, गर्मी का समय आ चुका है, खीरा भी मार्केट में अवेलेबल है तो फटाफट से हम कुछ हेल्दी सा salad बनाते हैं आज। तो आज हमने आपके साथ salad ki recipe शेयर करने जा रहे हैं। तो देखिए हमने चार टमाटर ले लिया है, तीन प्याज ले लिया हुआ है, एक खीरा ले लिया है। तो फटाफट से हम salad बनाएँगे। तो देखिए प्याज को हमने लेकर इसको कट करेंगे। प्याज छीलना बहुत ही मुश्किल का काम होता है, तो पहले आप ऊपर से इसको अलग कर लीजिए, फिर नीचे से इसको कट कर लीजिए। देखिए अलग हो गया। अब देखिए बीच में आपको एक छिलका नज़र आएगा, उसको पकड़ के आप नोच दीजिए। देखिए बहुत ही आसानी से ये छिलका अलग हो जाता है। देख रहे हैं आप, ये देखिए एक ही एक और निकाल लीजिए, ये देखिए अलग हो जाता है, बहुत ही आराम से छिलका अलग हो जाता है। और जिसको इसके बीच का भाग है ना, ये गोला वाला जड़, इसको आप निकाल दीजिए। ये देखिए इसको चक्कू की मदद से काट के इसको आप निकाल दीजिए। चलिए दूसरा भी आपको काट के दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमने दूसरा भी प्याज ले लिया। इसकी पहले जड़ को निकालेंगे, फिर उसके बाद देखिए इसको नीचे से काट देंगे। तो ये देखिए दोस्तों नीचे से भी कट कर लीजिए, आधा ऊपर से आधा नीचे से। फिर देखिए बीच में कट का निशान लगा हुआ है, बीच से पकड़ लीजिए, पकड़ के छी लीजिए। और ये देखिए ये आराम से बहुत जल्दी ये निकल के तैयार हो जाता है। अब इसके बीच का भाग भी निकाल लीजिए। इसी तरह देखिए सारे प्याज को हमने कट कर लिया। अब कट करने के बाद हम क्या करेंगे, देखिए दोस्तों अब ये हम क्या करेंगे, प्याज ले लेंगे, इसको बीच से कट करेंगे और इस तरह पतला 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 महीन महीन इसको काट लेंगे। तो आप ऐसे भी काट सकते हैं और अगर आप ऐसे नहीं काट सकते तो दूसरी स्टेज में भी आप काट सकते हैं। तो फिलहाल इसी तरह काट लीजिए। तो हम आपको दोनों स्टेप बताएंगे, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह बारीक करते करते हमने इसको काट लिया है। अब देखिए दूसरा प्याज हम लेंगे, इसको अब गोल आकार में काटेंगे। तो ये देखिए डिजाइनदार हो गया थोड़ा सा। खाना तो पेटी में है लेकिन देखने में अच्छा लगता है। तो जब देखने में आपको अच्छा लगेगा तो salad ज़्यादा से ज़्यादा खाएंगे। तो ये देखिए इसको चक्कू की मदद से बीच बीच से हमने इसको कट कर दिया। कट करके हमारा ये देखिए कितना बढ़िया सा कट करके तैयार हो गया। अब इसी तरह दूसरा भी प्याज हम कट कर लेते हैं। तो प्याज दोस्तों ज़्यादातर क्या होता है, salad हम लोग देख कर ही खा लेते हैं। देखने में जब अच्छा लगता है, कटा हुआ थोड़ा सा मतलब ज़्यादा डिजाइन में कटा रहता है तो उसको देखकर हमें खाने का ज़्यादा मन करता है ना। तो इसलिए थोड़ा सा आप डिज़ाइन में भी इसी तरह काट लीजिए। अब क्या करेंगे, इसके जो बीच का भाग है तो इसको अलग अलग कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों गोला गोला जो आकार है इसको ये देखिए इसको बीच से अलग कर देंगे। तो आप इस तरह भी अलग छल्ला अलग कर लीजिए, इसको छल्ला बोलते हैं। तो इस तरह भी आप इसको अलग कर लेते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी इसको छोड़ सकते हैं। अब चलिए फटाफट से टमाटर काट लेते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों हमने टमाटर ले लिया हुआ है। अब टमाटर के क्या करेंगे, इसको बीच का भाग ये जो ऊपर का है इसको हम कट करके अलग कर देंगे। इसको अलग करने के बाद दोस्तों अब हम क्या करेंगे, बीच से इसको ये देखिए चक्कू की मदद से गोला गोला काट लेंगे। अगर आपको इस तरह काटने में दिक्कत हो रही है, आप क्या करिए, इसको फ्रीजर में रख दीजिए। और फ्रीजर में रखने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए आप कम से कम एक से दो मिनट तक रख दीजिए। जब ये खूब बढ़िया से टाइट हो जाए तब आप इसको निकालिए, ऊपर का भाग कट करके इसको गोलाकार में काट सकते हैं, ठीक है। तो देखिए फ़िलहाल हमने इसको रखा हुआ था तो ये हमने निकाल लिया था बाहर, तो काफ़ी देर से बाहर रहने की वजह से ये थोड़ा सा गुलगुल सा हो गया है। तो आपको तुरंत अगर काटना है, तुरंत बनाना है तो जाइए इसको फ्रिज में रखिए और फ्रीजर में रखने के बाद इसको खूब जब टाइट हो जाएगा तब आप इसको निकाल लीजिए। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह टमाटर आप काटेंगे तो बहुत बढ़िया, बहुत ही बारीक से काट लेंगे और गोल आकार काटने में दिक्कत भी हो नहीं होने पाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, दूसरा भी हमने ले लिया था और इस तरह हमने चारों टमाटर को खूब बढ़िया सा काट करके अलग कर लिया। इसको भी हम देखिए छोटा छोटा ऐसे काट लेंगे। तो ये तीन तरीका आपको बताया है टमाटर काटने का। आप गोल भी काट सकते हैं, पतला पतला भी काट सकते हैं, इस तरह भी काट सकते हैं। तो देखिए फ़िलहाल हमने कट कर लिया। अब चलिए खीरा ले लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने खीरा ले लिया। आप चाहे तो इसको छील सकते हैं, तो या चाहिए तो आप ना छीलें। तो देखिए हमारे हस्बैंड हैं तो वो बिना छीले ही इसको खाते हैं। तो ये देखिए हम आगे का भाग थोड़ा सा हटा दिए क्योंकि करछाता है ना। तो ये देखिए ऊपर से थोड़ा सा गोद देंगे और उसके चक्कू की मदद से उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा रब कर देंगे, मतलब रगड़ देंगे तो चारों तरफ इस तरह झाग निकलने लगेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, चक्कू की मदद से इसको कट कर लेंगे। अब इसके दूसरे भाग में भी इसी तरह कर लेंगे। ये देखिए कट करके निकाल दिए। अब चलिए बिना छिलका छीले इसको भी गोल गोल आकार में इसको कट कर लेते हैं। इसमें अगर आप चाहें तो फिर इसका छिलका छील सकते हैं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। और फिलहाल हम इसको बिना छीले भी बना सकते हैं, बनाएंगे, क्योंकि दोस्तों इसका जो छिलका होता है इसके जस्ट नीचे ही बहुत विटामिन रहता है। तो salad सभी को खाना चाहिए, हेल्दी के लिए, स्वास्थ्य के लिए salad बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और इस समय खीरे का सीज़न आ ही गया है तो सभी के घर में salad ज़रूर बनेगा। तो खीरे की नई नई सी रेसिपी हम बनाने बताएंगे, तो उसके लिए जल्द ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। बस ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखें। इसलिए जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए बातों ही बातों में हमारे सारे खीरे कटकर तैयार हो गए हैं।
तो देखिए दोस्तों, ये छोटा पड़ गया था तो इसमें हमने इसमें पलट दिया। अब इसमें हम मिलाएंगे, क्या मिलाएंगे तो चलिए देखते जाइए क्या क्या मिलाना है। इसमें मिलाइए नमक, ठीक है। तो ये देखिए इसमें डालेंगे काला नमक, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें डालिए काला नमक जरा सा, बहुत ही हल्का सा डालना है। ये देखिए काला नमक बहुत ही पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद करता है। अब इसके बाद हम डालेंगे इसमें जीरा पाउडर। तो ये देखिए जीरा ले लीजिए, उसको भूंज लीजिए और जीरा पाउडर इसमें मिला लीजिए, ठीक है। ये देखिए अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें मिलाएं मिलाएंगे सरसों का तेल। अब इसमें हम मिलाएंगे ये सरसों का तेल।
ठीक है? तो सरसों का तेल कच्चा होता है, सरसों का तेल बहुत फ़ायदा करता है। अब इसको हम चला लेंगे। तो ये देखिए, अगर आपकी हैबिट नहीं है तो आप इस तरह न करिएगा, आप चम्मच से चला लीजिएगा। तो हमारी हैबिट है, नहीं तो गिर जाएगा नीचे। तो ये देखिए, इस तरह आप चला लीजिए, सब में मिल जाएगा। तो लीजिए, लाजवाब हमारा रायता बनके, salad बनके तैयार है। इसमें ये salad खाइए, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, बहुत ही ताकत करता है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।